अर्याना राज से बहुत ही हिर्दे बिदारक और दुखत घटना सामने आई कि नासिर और जुनैद नाम के दो मुस्लिम युवक जो की बुलेरो गाड़ी में यात्रा कर रहे थे वो रच्छा दल और बजरंग दल के कारिकरताओं तथा हर्याना के C.I.A. के द्वारा उनको रोका गया उनको मारा पीता गया और बुलेरो में उनको जिन्दा जला दिया गया पिछले कई सालों से जिस परकार से ब्रामनवादी संगठनों के द्वारा मुस्लिमों को टारगेट बनाया जा रहा है वो केवल मुश्लिपों को टार्गेट बनाये जाने का मामला नहीं है बलकि देश की एकता और अखंडता पर भी खत्रा है और भारतिय सम्मिधान दोरा देश के नारिकों को जो सुरच्चा की गारंटी दी गई है देश के नारिकों को जो अधिकार दिये गए हैं उस पर भी हमला है यह तरफ जहां हम आजादी का पचातरवा बर्सघाट मना रहे हैं और आजादी का अमरित उस्सो चल लहा है ऐसा सर प्रकार के द्वारा कारिकरम चलाए जा रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इस प्रकार की अमानविये और घ्रडित कायरता पूर घटना हैं बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर रही हैं इस घटना की जितना निंदा की जाए उतना कम है राश्टिये पिछड़ावर्ग मोर्चा की तरफ से इस घटना का हम लोग जाहिर तोर पर धिक्कार करते हैं और इस घटना को अंजाम देने वाले जो भी अपराधी हैं उनके खिलाप कठोर से कठोर कारिवाही हो ऐसी मांग करते हैं बहुजन करांती मोर्चा और भारत मुक्ति मोर्चा के द्वारा 25 फरवरी 2023 को देश भर में इस घटना के विरोध में देश की एकता और अखंडता को बनाये रखने के लिए देश की एकता और अखंडता को बचाने के लिए संबैधानिक मुल्यों की रच्छा के लिए देश के नागरिकों के सुरच्छा के लिए देश के नागरिकों के अ यापन भी प्रेशित किया जाएगा ये आंदोलन देश की एकता अखंडता को बचाने के लिए है सामाजिक और संबैधानिक जो मूल्ले हैं उनकी रच्छा के लिए है तो इसलिए राष्टिय पिछड़ावर्ग मोर्चा की तरफ से बहुजन करांती मोर्चा और भारत मुक् चिंतकों को अपील करते हैं कि बहुजन करांती मोर्चा और भारत मुक्ति मोर्चा के द्वारा ये जो आंदोलन घोशित किया गया है इसमें पूरी ताकत के सास्थ सामिल रहें और संबिधान के दायरे में रहते हुए इस आंदोलन को काम्याब करने का काम करें बहुत दो दन्नावाद